दोस्तों नमस्कार, मैं हूं राघव शर्मा रमन, Jai Ghosh यूट्यूब चैनल की तरफ से। आज मैं काशी की नगरी में सारनाथ के ऋषि पत्तन अर्थात सारनाथ स्थित बौद्ध मंदिर में प्रवेश किया हूं। आप सामने देख रहे हैं कि पांच बौद्ध भिक्षुओं को उपदेश देते हुए महात्मा बुद्ध हैं और उनके धम्मा चक्रा अवस्थानम सुत्ता लिखा हुआ है, बोर्ड पर लिखा हुआ है सारी चीज़ें। और महात्मा बुद्ध को आप जानते होंगे, महात्मा बुद्ध ने पूरी दुनिया को बौद्ध धर्म का संदेश दिया है। दोस्तों ये सब जानने से पहले आप देख लीजिए कि सामने वो मंदिर है जिसमें उनकी अस्थियाँ दफनाई गई हैं और उस अस्थियों के दर्शन लोग करते हैं नित्य प्रतिदिन। यहाँ पे देश और विदेश से भी लोग आते हैं। और दोस्तों मैं बता दूं कि दुनिया के लगभग सत्तर देशों में बौद्ध धर्म आज फल फूल रहा है। और भारत में इनका जन्म भले ही हुआ था, लेकिन यहाँ के जो आडंबरी लोग थे इनको इस देश से बाहर किया और बाहर के देशों में जैसे चाइना है, जापान है, नेपाल है, भूटान है, इंडोनेशिया है, थाईलैंड है, ऐसे ऐसे देशों में जा कर के बौद्ध धर्म फल फूल रहा है। दोस्तों इससे पहले मैं बताना चाहूँ चाहूँगा कि महात्मा बुद्ध थे कौन, महात्मा बुद्ध कौन थे। महात्मा बुद्ध जो है आज से ढाई हज़ार वर्ष पूर्व लुम्बिनी वन <clears throat> में हुआ था उनका जन्म। इनके पिता का नाम शुद्धोधन था और शुद्धोधन जो थे इनको कोई पुत्र नहीं था। तो इन्होंने ज्योतिषियों से पूछा तो ज्योतिषियों ने कहा कि आपको एक पुत्र रत्न की प्राप्ति होगी, लेकिन वह पुत्र या तो बहुत बड़ा चक्रवर्ती राजा बनेगा या तो बहुत बड़ा संत बनेगा। उन्होंने इस बात का ध्यान रखा और जब इनकी पत्नी अपने मायके जा रही थी तो लुम्बिनी वन में जाते समय इनको प्रसव पीड़ा होती है और वृक्ष के नीचे उनका जन्म हो जाता है। इसके बाद इनके पिता शुद्धोधन इनका लालन पालन बड़ी देख रेख के साथ करते हैं। महल में सुख सुविधा, ऐशो आराम, नृत्य संगीत और हर तरह की सुख सुविधा का व्यवस्था किया। ये धीरे धीरे महात्मा बुद्ध युवावस्था को पार कर गए। तो इन्होंने सोचा कि इस लड़के को अगर सन्यासी बनना होता तो बन गया होता। इससे पहले उन्होंने इनका विवाह एक अति सुंदर महामाया देवी नामक सुंदर ब्यूटीफुल गर्ल से उनका शादी कर देते हैं। शादी जब हो जाती है तो उनको कुछ ही दिनों में एक पुत्र रत्न की प्राप्ति होती है जिसका नाम राहुल होता है। और <clears throat> राहुल जो है अत्यंत सुंदर था। लेकिन महात्मा बुद्ध का जन्म किस लिए हुआ था, किस लिए उनको धरती पर भेजा गया था, ये महात्मा बुद्ध भूल गए थे। और light of Asia, if you read about the light of Asia, तो आप पढ़ेंगे अगर लाइट ऑफ एशिया तो उसमें लिखा गया है कि उन्होंने आ, जब भूल गए और परिवार में जब फंस गए, ऐसी व्यवस्था उन्होंने कर रखा था कि पूरे महल के अंदर सुंदर सुंदर फुलवारी, नृत्य संगीत के लिए नर्तकियाँ, वादक, सुंदर सुंदर फुलवारी लगाई गई थे, सुंदर सुंदर स्मार्ट लोग रखे गए थे, हंसते हुए मुस्कुराते हुए लोग थे, यानी दुख नाम की कोई चीज़ ही नहीं थी।
तो ये जो है उसमें फंस गए। लेकिन बार बार उनको जो है स्वप्न आता था, बार बार स्वप्न आता था कि where are you living mister Buddha, do your work. लेकिन वे समझ नहीं पाते थे। उन्होंने अपने जीवन काल में seven dreams and three scenes looked, उन्होंने अपने जीवन काल में आ, सात जो है आ, सपने और तीन दृश्य देखा। उसमें सबसे पहले वे जब बड़े होते हैं, जब रात को सपने आते थे तो चौंक कर उठ जाते थे। उनकी पत्नी उनको बहुत वो करती थी कि हुआ क्या, what happened to you, तो कहते थे कुछ नहीं, नो नथिंग। लेकिन एक दिन ऐसा होता है कि वे उठते हैं और चन्ना जो सारथी था आ, उनका, उससे बोलते हैं Channa let us come on with me, मेरे साथ चलो और आज चलो, आज राज्य भ्रमण करते हैं। राज्य भ्रमण करने के लिए जब जाते हैं तो देखते हैं कि एक वृद्ध व्यक्ति रास्ते में बैठा हुआ है, जबकि शुद्धोधन ने चारों तरफ डुगडुगी पिटवा दिया था कि कोई भी हंसता दुखी, कोई वृद्ध व्यक्ति, कोई मरा हुआ व्यक्ति या कोई दुखी आदमी नहीं रहना चाहिए। लेकिन घटना तो होनी ही थी, हो गई। एक वृद्ध व्यक्ति बैठे रास्ते में बैठ करके करा रहा था और जो बुढ़ापे का दर्द होता है उसको वेदना पहुंचा रहा था। पूछा, बोलते हैं कि यहाँ पे रुक जाओ, तो वो जो है उनका सारथी वहाँ पर चन्ना रुक जाता है। चन्ना से पूछते हैं व्हाट इज़ दिस, कहता है कि this is an old man sir. कहते हैं कि क्या यह वृद्ध व्यक्ति का? यस। कहते हैं कि क्या मुझे भी बुढ़ापा आएगी? कहते हैं यस ऑफ कोर्स सर। कहते हैं हाँ ज़रूर आपको भी आएगी। वो बहुत दुखी हो जाते हैं, कहते हैं कि या चलो वापस, let us go back. चले जाते हैं। वापस जाने के बाद फिर दूसरे दिन पूछ कहते हैं कि चन्ना आज चलो फिर चलते हैं। जब चन्ना को लेकर के जाते हैं, चन्ना कुछ दूर जाता है तो फिर देखता है कि एक बीमार व्यक्ति है, करा रहा है, उसको तमाम तरह के रोग हो गए हैं, रो रहा है, चिल्ला रहा है। कहते हैं कि रुक जाओ चन्ना, रुको प्लीज़। तो रुक जाता है। कहते हैं व्हाट इज़ दिस, कहता है कि this is a patient sir. कहते हैं कि यह रोगी है। क्या रोगी है? तो बोलते हैं कि क्या है, हमको भी ये रोग होगा? बोलते हैं हाँ यस ऑफ कोर्स सर। कहता है कि ठीक है तब चलो वापस चलते हैं। बहुत दुखी होते हैं। इसके बाद फिर तीसरे दिन वही घटना होती है। वे लोग भ्रमण पर फिर जाते हैं। जब भ्रमण पे जाते हैं तो देखते हैं कि एक आदमी मरा हुआ है और चार लोग उसी को कंधा लगा कर राम नाम सत्य करते हुए जाते हैं। बोलते हैं चन्ना व्हाट इज़ दिस, कहते हैं कि this is dead body sir. कहते हैं डेड बॉडी, मरा हुआ व्यक्ति? क्या यस ऑफ कोर्स सर। तो क्या हमको भी ऐसा होगा? बोलते हैं यस ऑफ कोर्स सर। कहता है कि तब तो बहुत ख़राब बात है। वापस आते हैं और उनके मन में एक भाव हो जाता है कि यह तो संसार दुख से ही भरा हुआ है, मैं तो इतना दिन ऐशो आराम में सुख की ज़िंदगी जी रहा था, लेकिन यहाँ तो दुख ही दुख है। This is reality of the world, this is the reality of the world and all peoples are related to the sadness and painful life. तो कह रहे हैं कि उनका जीवन तो सबका दुखी है, इसलिए हमको तो दुख का निवारण करने के लिए इस संसार से निकलना पड़ेगा। अब वहीं से वो शपथ खा लेते हैं। एक दिन रात को अपनी पत्नी के साथ सोए होते हैं और जब बारह बजता है तो अपने पुत्र को देखते हैं, अपनी पत्नी को देखते हैं और घर छोड़ देते हैं। महात्मा बुद्ध साथियों धर्म चक्र के प्रचार के लिए, प्रसार के लिए, मानवता के प्रचार प्रसार के लिए और संसार के लोगों के दुख को निवारण करने के लिए उनका जन्म हुआ था। वही निकल जाते हैं और निकलने के बाद आज से करीब ढाई हज़ार वर्ष पूर्व उनका लुम्बिनी वन में जन्म जन्म हुआ था। तो यहाँ पर आते हैं और सारनाथ में अपने पांच भिक्षुओं को अष्टांगिक मार्ग का संदेश देते हैं। आप सामने देख रहे हैं कि पांच भिक्षुओं को उपदेश देते हुए वे बैठे हुए हैं और यहाँ पे अष्टांगिक मार्ग का देते हैं संदेश और इसके बाद भिक्षुओं को देश के अन्य भागों में भेज देते हैं। और अन्य भागों के अलावा आप जानते हैं कि जो सम्राट <clears throat> अशोक था वह बौद्ध धर्म को अपना लेता है। कलिंग युद्ध के बाद वह विचलित हो जाता है और महात्मा बुद्ध से प्रेरित होकर के बौद्ध धर्म अपनाता है और बौद्ध धर्म के अपनाने के साथ साथ अपनी पुत्री संघमित्रा और पुत्र महेंद्र को श्रीलंका में धर्म प्रचार के लिए भेज देता है। और उन्होंने बौद्ध धर्म से संबंधित शिलालेख सारनाथ में है, चाहे पटना में है, इधर जमानिया गाजीपुर में भी एक हरपुर में लगा हुआ है। इस तरह से जगह जगह उसने प्रचार प्रसार किया। साथियों, यह प्रेरणा देने वाला स्थान है। महात्मा बुद्ध जी आज पूरी दुनिया के लगभग सत्तर देशों में फैल गए हैं और बौद्ध धर्म के अनुयायी लाखों अरबों में है। दोस्तों, आज मैं सारनाथ स्थित महात्मा बुद्ध ने जहाँ पर प्रथम उपदेश दिया था पांच भिक्षुओं को, वहाँ पर उपस्थित हुआ हूँ। और इसके पहले मैंने बहुत सी ढेर सारी बातें महात्मा बुद्ध और उनके अनुयायियों और देशों के बारे में मैंने पूछा। उसी कड़ी में मैं एक जो पथिक हैं, यात्री हैं या यहाँ पर आने देखने के लिए आए हैं, मैं पूछता हूँ आपका नाम क्या है?
गौरी शंकर यादव।
तो आप
इस प्लेस का नेम सारनाथ, प्लेस का नेम सारनाथ, मंदिर का नेम मूलगंध कुटी बिहार।
अच्छा अच्छा सारनाथ, हाँ, अच्छा अच्छा, मूलगंधकुटी बिहार जी।
जी, इनको बनवाया श्रीलंका वालों ने।
अच्छा, श्रीलंका वालों ने
जी, इस मंदिर को बनवाने वाले नेम अनागारिका धर्मपाल जी।
जी जी।
ये मंदिर 1931 में ओपन हो गया था।
अच्छा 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 अच्छा,
जी, अंदर जो स्टेचू देखेंगे भगवान बुद्ध ज्ञान मुद्रा में है, गोल्ड कवरिंग।
हाँ हाँ, अच्छा
उस स्टेचू के पीछे भगवान बुद्ध का दांत रखा गया है।
अच्छा अच्छा,
जब बुद्ध पूर्णिमा आते पूरे सारनाथ निकाल के घुमा के पूजा करते, साल में एक बार दिखाते हैं दांत को।
हाँ, इधर आ जाइए, इधर से कीजिए जी।
दांत को अंदर जो दीवार पर फिगर देखेंगे पेंटिंग, वो जापान वालों ने पेंटिंग किया।
हाँ हाँ,
पेंटिंग करने में चार साल लगा था।
अच्छा अच्छा,
भगवान बुद्ध जीवनी से लेकर मृत्यु तक पेंटिंग बनाया। भगवान बुद्ध के जीवन में कैसे कैसे गुजरा, क्या मिला, वो सारा सीनरी अंदर बनाया गया है, वो जापान वालों ने बनाया।
हम्म हम्म, अच्छा अच्छा अच्छा,
भगवान बुद्ध ने फाइव मेंबर को फर्स्ट उपदेश इस पेड़ के नीचे दिए हैं।
हाँ हाँ
भगवान बुद्ध ने फर्स्ट उपदेश जो कि
हाँ, आइए इधर इधर आइए।
स्तूपा के पास दिए, जो पहला प्रवचन उनका था स्तूपा, जो बौद्ध स्तूप जो राजा अशोक सम्राट ने बनवाए थे।
अच्छा अच्छा,
जो बर्मा वालों ने अटेस्ट किया तो यहाँ पांच भिक्षुकों को अपना वो शिष्य को बना बैठा दिया।
अच्छा, अच्छा।
जो बुद्धिज्म धर्म स्टार्ट इसी जगह सारनाथ प्लेस से है।
जी, जी।
Main Bodhi tree Buddha Gaya, second Sri Lanka, third आपका सारनाथ अनागारिका धर्मपाल जी ने स्थापना की।
जी, जी, जी।
ये है धर्म चक्र, ओम मणि पद्म ओम, मीनिंग बुद्धं शरणं गच्छामि, धर्मं शरणं गच्छामि, संगम शरणं गच्छामि।
अच्छा मैं
ये बेल जर्मन देश डोनेशन दिया है, एक जर्मन की लेडीज।
हम्म। हाँ, हाँ, अच्छा।
छः बजे बजता है, तीन किलोमीटर दूर तक साउंड जाता। Morning four o'clock, evening six बजे, ये दो मीटिंग पूजा के समय बजता है, बकिया दिन में कोई भी बात नहीं बजता है।
अच्छा। बजता है। नहीं बजता।
जी,
अच्छा, अच्छा, अच्छा। और पूजा का समय कोई है इसमें?
पूजा के समय छः छः बजे से सात बजे तक है।
बस वही है समय।
जी, दफनाई नहीं गए, उनका दांत रखा हुआ है, उस दांत को बुद्ध पूर्णिमा को निकाल के घुमा के पूजा करते हैं साल में एक बार।
अच्छा, अच्छा। हाँ। अच्छा, अच्छा, अच्छा। अच्छा, अच्छा।
वो दांत को दो दिन प्रोग्राम इनका चलता है।
अच्छा, अच्छा, अच्छा।
जी,
तो यहाँ पे कहाँ कहाँ से घूमने वाले लोग, देखने वाले लोग?
यहाँ सारे कंट्री के लोग आते हैं।
अच्छा, अच्छा।
जी, Tibet, Japan, Bhutan, Korea, Thai, बर्मी, सारे कंट्री के।
अच्छा, अच्छा। तो यहाँ पे इन लोगों को रहने वहने की व्यवस्था कुछ है?
जी, सारा सुविधाएं हैं यहाँ, धर्मशाला है, लॉज है, होटल है, टूरिस्ट गेस्ट हाउस है।
अच्छा, अच्छा, अच्छा। अच्छा। साथियों, मैं महात्मा बोधि मंदिर जो देख रहे हैं सामने, मंदिर में महात्मा बुद्ध की आ, मुद्रा की स्थिति भी दिखाया गया, ध्यान मुद्रा की स्थिति में दिखाया गया। यहीं पर उसके नीचे जो है महात्मा बुद्ध का जो हाली टीथ है, यानी पवित्र दांत जो है दफनाया गया है। यह प्रत्येक वर्ष जो है निकाला गया है। आप देख रहे हैं कि दीवारों पर विभिन्न मुद्राओं में चित्र दिखाए गए हैं। मैं आपसे चाहूँगा कि अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगे, आपको इंस्पायर करे, तो इस वीडियो को अधिक से अधिक मात्रा में लाइक करें और सब्सक्राइब करें। जय हिंद, Jai Ghosh.